दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है dr k k pandey और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे homeopathic medicine मर्क्यूरियस के बारे में। ये इसका सेकंड पार्ट है दोस्तों, इसका पहला पार्ट आप देख चुके होंगे। तो आज हम सेकंड पार्ट के बारे में, इसके आगे के बारे में आपसे बात करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं।
हेल्थ केयर के ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे।
दोस्तों बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है मर्क्यूरियस डिसेंट्री की। ऐसी डिसेंट्री जिसके अंदर में ब्लड जाता हो बहुत ज़्यादा, कुथन होती हो, टिनेस्मस होता हो, मरोड़ जैसा होता हो, और सबसे पेक्यूलियर सिम्टम इसका दोस्तों होता है ब्लड का ज़्यादा मात्रा में जाना। ये एक इसका बड़ा खास सिम्टम है। अगर हम इसके मल की बात करें तो इसका मल दोस्तों चिपचिपा होता है, साथ ही पेट में दर्द होता है और पेशेंट को मूर्छा आ जाती है दोस्तों। ये कंडीशंस होती है पेन की। दोस्तों मल त्यागने के दौरान या उसके बाद पेशेंट के अंदर कुथन बहुत ज़्यादा होती है, टिनेस्मस मरोड़ बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन ये मरोड़ में पेशेंट को आफ्टर स्टूल भी आराम नहीं हो पाता। ये इसका बड़ा खास सिम्टम है दोस्तों कि पेशेंट स्टूल करने जाता है उसके बाद भी उसको वो वाली फीलिंग नहीं होती कि हाँ अब बिल्कुल आराम हो गया है, ये फीलिंग नहीं आती है। और यहाँ पे इस सिम्टम पे इसको हम कंपेयर कर सकते हैं नक्स वोमिका के साथ में। नक्स वोमिका में इसका उल्टा होता है कि पेशेंट जब जाता है स्टूल करने और स्टूल करने के बाद जब वापस आता है तो उसको बेटर फील होता है, उसको लगता है कि हाँ अब आराम हो गया। ये अलग बात है कि फिर थोड़ी देर बाद फिर से उसको लग जाती है स्टूल, फिर से जाता है वो, लेकिन जितनी बार जाता है पेशेंट उसको बेटर फील होता है नक्स वोमिका में, लेकिन merc sol में ये फीलिंग नहीं आ पाती दोस्तों। तो ये इसका बड़ा डिफ्रेंशिएटिंग सिम्टम है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि ब्लड की ज़्यादा मात्रा जाना, म्यूकस कम जाता है, ब्लड ज़्यादा जाता है। तो जब भी किसी पेशेंट में, जब भी किसी डिसेंट्री के केस में आपको ऐसा मिले जहाँ पे ब्लड की मात्रा ज़्यादा है, म्यूकस की मात्रा कम है, ये बड़ा खास इंडिकेटिंग सिम्टम होता है दोस्तों merc sol का। अगर इसका उल्टा होता है, यानी कि ब्लड की मात्रा कम होती है, म्यूकस ज़्यादा जाता है, वहाँ पे आप मर्क कॉर का इस्तेमाल करेंगे, बहुत बढ़िया रिजल्ट आता है दोस्तों। दोस्तों एक बड़ा ख़ास सिम्टम है merc sol का कि पेशेंट को बार बार पेशाब लगती है, बार बार पेशाब लगती है और पेशाब करने पेशेंट जब भी जाता है तो उसको ज़्यादा मात्रा में बाथरूम होती है और पेशेंट ये नहीं समझ पाता है कि जितना वो इनटेक करता है, जितना पानी वो पीता है, उससे ज़्यादा पानी कैसे निकल आता है। दोस्तों ये बड़ा खास सिम्टम है कि पेशेंट को जितना पानी पीता है उससे ज़्यादा बाथरूम होती है, उससे ज़्यादा मात्रा में बाथरूम होती है, ये इसका बड़ा खास सिम्टम है। दोस्तों एक बड़ा खास सिम्टम है merc sol का स्वप्न दोष का। स्वप्न दोष के साथ में अगर कभी ऐसे सिम्टम आए कि उसके साथ में ब्लड भी मिक्स हो, यानी कि जो वीर्य निकलता है उसमें ब्लड मिक्स हो, तो वहाँ पे बहुत ही बेहतरीन काम करती है merc sol. इसको हम कंपेयर कर सकते हैं दोस्तों लीडम पाल और सरसापरिला के साथ में। दोस्तों एक बेहतरीन दवा है merc sol लेडीज़ के लिए भी। दोस्तों ल्यूकोरिया के केस में एक बहुत अच्छा सिम्टम इसका है कि तीखा होता है, एक्रिड डिस्चार्ज निकलता है, जलन पैदा करने वाला होता है और जहाँ पे लगता है वहाँ पे इचिंग और रानेस यानी कि खुजली और छीलन, त्वचा छिल जाती है वहाँ की, इतना एक्रिड डिस्चार्ज होता है ल्यूकोरिया का पेशेंट में। और ये तकलीफ़ें दोस्तों रात के वक्त में एग्रीवेट कर जाती है, बढ़ जाती है, तो वहाँ पे बहुत अच्छा काम करती है merc sol. दोस्तों ल्यूकोरिया में एक बड़ा ख़ास सिम्टम होता है कि जब पेशेंट बाथरूम करने जाती है या बाथरूम करने के बाद उसकी खुजली जलन बढ़ जाती है और पानी से धुलने के बाद पेशेंट को आराम मिलता है, तो इस सिम्टम पे बहुत ही यूज़फुल दवा है merc sol. इसको हम कंपेयर कर सकते हैं सल्फ़र के साथ में। दोस्तों एक बड़ा ख़ास सिम्टम है लेडीज़ के केस में कि लेडीज़ में ये सिम्टम पाया जाता है कि प्रातःकाल में सुबह के समय में पेशेंट को मिचली या उल्टी आती है और उसके साथ में लार बहुत ज़्यादा निकलती है दोस्तों, सलाइवेशन बहुत ज़्यादा होता है। और कंडीशन ये होती है कि पेशेंट जब रात वक्त में सोती है तो रात में लार की मात्रा बहुत ज़्यादा निकल जाती है और वो बिस्तर तक टपक पड़ती है। तो दोस्तों इस सिम्टम पे इसको हम कंपेयर कर सकते हैं लैक कैनाइनम के साथ में। लैक कैनाइनम में भी ये सिम्टम पाया जाता है। और अगर जनरलाइज हम बात करें दोस्तों तो इसको हम कंपेयर कर सकते हैं बेराइटा कार्ब के साथ में भी। बेराइटा कार्ब में भी ऐसा सिम्टम पाया जाता है कि पेशेंट का लार इतना ज़्यादा निकलता है कि वो बिस्तर तक पहुंच जाता है सोते वक्त में। तो इस सिम्टम पे बहुत अच्छा काम करती है merc sol. दोस्तों लेडीज़ का एक बड़ा ख़ास सिम्टम है कि जब भी मेंसेस होता है तो उस दौरान पेशेंट का जो ब्रेस्ट होता है वह पेनफुल हो जाता है, दर्दनाक हो जाता है और ऐसा लगता है कि जैसे उसके अंदर घाव हो जाएगा जितनी बार मेंसेस होगा तो। और इस सिम्टम पे इसको दोस्तों हम कंपेयर कर सकते हैं लैक कैनाइनम के साथ में और कोनियम के साथ में दोस्तों। इसके अलावा एक और सिम्टम है दोस्तों एक बड़ा ख़ास सिम्टम होता है लेडीज़ के केस में कि जब मेंसेस के बदले अगर ब्रेस्ट से दूध आने लगे तो वैसी कंडीशन के लिए एक बेहतरीन दवा है merc sol. दोस्तों merc sol खांसी की भी एक बहुत ही बेहतरीन दवा है। खांसी सूखी हो, थका देने वाली हो, भौंकने वाली हो, ऐसी हो जैसे कि कुत्ते भौंकते हैं, बार्किंग कफ या रैकिंग कफ, उस टाइप की खांसी हो। और खांसी दोस्तों स्पेशली 2 पैराक्सिज्म में आए, मतलब दो बार <coughs> दो पैराक्सिज्म में जो खांसी आती है दोस्तों उसकी एक बेहतरीन दवा है। कोई भी खांसी हो, किसी भी प्रकार की हो, अगर 2 पैराक्सिज्म आता है दोस्तों, इसको हमेशा याद रखिएगा, तो बेहतरीन काम करती है merc sol. मैंने कई सारे केसेस इससे सही किए हुए हैं दोस्तों इसी सिम्टम के आधार पर, तो इस सिम्टम को हमेशा याद रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों खांसी बिस्तर की गर्माई से, यानी रात में जब बिस्तर पर जाता है पेशेंट तब बढ़ जाती है, रात के वक्त में इसकी खांसी बढ़ जाती है, तो इस सिम्टम पे बहुत अच्छा काम करती है merc sol दोस्तों।
और इसके साथ में एक बहुत ही बेहतरीन सिम्टम होता है दोस्तों कि पेशेंट दाहिने करवट नहीं लेट सकता खांसी के दौरान में, तो ये भी एक बड़ा ख़ास सिम्टम है दोस्तों। तो ये सारे सिम्टम के आधार पे अगर आप किसी खांसी को डिफ्रेंशिएट करेंगे या किसी खांसी में merc sol का इस्तेमाल करेंगे जिसमें इन सारे सिम्टम पाए जाते हैं, तो बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा दोस्तों। दोस्तों merc sol दाहिने फेफड़े को स्पेशली अफेक्ट करती है, इसीलिए दाहिनी करवट लेटना इसके लिए मुश्किल होता है। और दाहिने फेफड़े में भी स्पेशली जो लोअर लोब होता है दोस्तों, नीचे का लोब होता है, वो लोब ज़्यादा इससे अफेक्टेड होता है। ठीक है, फेफड़े में तीन लोब होता है, आप लोग जानते होंगे, अपर लोब, मिडिल लोब और लोअर लोब राइट साइड में, और बाईं तरफ दो लोब होता है, अपर और लोअर लोब। तो दोस्तों जो लोअर लोब होता है ये ज़्यादा अफेक्टेड होता है merc sol के केस में। और इसका जो दर्द होता है दोस्तों, चुभने वाला दर्द होता है सुई की तरह, और ये यहाँ से शुरू होकर के, मतलब आपको उल्टा दिख रहा होगा, ठीक है, आप समझिए कि यहाँ से शुरू होकर के, नीचे भाग से शुरू होकर के जो दर्द होता है वो पीछे की तरफ चला जाता है पीठ तक दोस्तों, चुभने वाला दर्द सुई की तरह। तो इस सिम्टम पे बहुत अच्छा काम करती है merc sol. इसके अलावा इसके जो जनरल सिम्टम्स है वो अगर मिलते हैं तो बेहतरीन काम करती है। और इस सिम्टम पे दोस्तों आप कंपेयर कर सकते हैं, दो और दवाएं इसके साथ में है, एक है चेलिडोनियम और दूसरी है काली कार्ब। इन दोनों दवाओं में भी ये सिम्टम पाया जाता है कि चेस्ट से लेकर के बैक तक, पीछे तक सुई चुभने की तरह दर्द अगर जाता है तो वहाँ पे ये तीनों दवाएं बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। दोस्तों न्यूमोनिया के बाद जब फेफड़े से रक्तस्राव होने लगे या फेफड़े के अंदर में पस फॉर्मेशन हो जाए, वैसी कंडीशन के लिए एक बेहतरीन दवा है दोस्तों merc sol. इस सिम्टम पे इसको हम कंपेयर कर सकते हैं काली कार्ब के साथ में दोस्तों। दोस्तों जब भी काली खांसी के बाद अगर नाक से ब्लड आने लगे तो वैसी कंडीशन के लिए दोस्तों एक बेहतरीन दवा है merc sol, और इस सिम्टम पे इसको हम कंपेयर कर सकते हैं आर्निका के साथ में दोस्तों। दोस्तों merc sol एक बहुत ही बेहतरीन दवा है अल्सर्स की। घाव जिसके जो किनारे होते हैं दोस्तों वो अनडिफाइंड होते हैं, मतलब डिफाइंड नहीं होते हैं, इरेगुलर अगर कोई घाव हो, ऐसा कोई घाव, एक होता है कि कोई घाव है और बिल्कुल गोल उसका स्फीयर है, अंदर बाहर का किनारा, देखिए अगर वो इरेगुलर है दोस्तों तो वहाँ पे बहुत अच्छा काम करती है merc sol. इसके साथ में जो इसकी बेसिक कंडीशन है कि सलाइवा बहुत ज़्यादा बनना चाहिए वो होता है दोस्तों, तो ये बहुत अच्छा काम करती है। ये हो सकता है दोस्तों जीभ पे हो सकता है, गाल में हो सकता है, अंदर चीक के साइड में, मसूड़े में हो सकता है, या फिर मुंह के अंदर कहीं पे भी अगर है इस प्रकार का ulcer या घाव, तो उसके लिए बहुत अच्छा काम करती है merc sol. दोस्तों जो घाव होते हैं या ulcer होते हैं, आप उनको अगर ध्यान से देखें तो वो बड़े गंदे और भद्दे से दिखाई देते हैं दोस्तों।
उसका जो बेस होता है लार्डेसियस बेस होता है दोस्तों, और उसके किनारे किनारे अगर आप देखेंगे आप तो एक काला घेरा जैसा आपको दिखाई देगा। दोस्तों ये एक बड़ा डिफाइंड सिम्टम है, अगर आप इस चीज़ को समझ जाते हैं तो कोई भी घाव या कोई भी ulcer इस प्रकार का अगर आपको मिलता है जिसका इरेगुलर शेप हो, घेरा उसका जो होता है किनारे किनारे वो काले रंग का हो हल्का सा, और लार्डेसियस बेस हो, चर्बी युक्त हो, और उसके साथ साथ में आप देखेंगे कि इरेगुलर शेप का हो, तो वहाँ पे बहुत अच्छा काम करती है merc sol दोस्तों। साथ में इसके आपने देखना है एक सिम्टम कि पेशेंट को प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, सलाइवेशन बहुत ज़्यादा होता है, अगर ये सिम्टम अगर मिलते हैं तो वहाँ पे बहुत अच्छा काम करती है merc sol. दोस्तों एक और सिम्टम होता है merc sol का, इसके जो अल्सर्स होते हैं, घाव होते हैं, वो आपस में सटे हुए फैलते रहते हैं दोस्तों, ठीक है। ये इसका बड़ा खास सिम्टम है दोस्तों। मैं आपको बताऊं कि बेसिकली क्या होता है कि सिफिलिटिक जितने भी ulcer होते हैं, सिफिलिटिक ulcer मतलब सिफिलिटिक ulcer जो होते हैं उसके अंदर में कुछ खास सिफिलिटिक गुण होते हैं दोस्तों। पहला होता है कि इसके जो एजेज होते हैं, जो किनारे होते हैं सिफिलिटिक ulcer के, ये बिल्कुल राउंड शेप का होता है दोस्तों, गोल होता है, जबकि merc sol का क्या होता है, इरेगुलर होता है। ये बड़ा समझना ज़रूरी है, ये एक डिफ्रेंशिएटिंग पॉइंट है दोस्तों। merc sol का जो किनारे होते हैं वो आप देखेंगे कि वो होता है ब्लैक कलर का, जबकि सिफिलिटिक ulcer जो होते हैं उसके जो किनारे होते हैं वो होते हैं तांबे के कलर के, ठीक है। तो ये बड़ा समझना ज़रूरी है, कलर में डिफ्रेंशिएट दोस्तों हो जाता है, तांबे के कलर का होता है वो होता है सिफिलिटिक ulcer का, जबकि merc sol खुद भी एक सिफिलिटिक मेडिसिन है, लेकिन अदर मेडिसिन से कैसे इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे उसके ये बड़े स्पेशल पॉइंट्स हैं दोस्तों जो भी होते हैं। और इसके साथ साथ में जो घाव होता है दोस्तों वो अपने मूल स्थान से इधर उधर नहीं फैलता है, एक ही जगह पर रहता है। जबकि merc sol का अगर ulcer है तो वह अपने जगह से आसपास में सटा हुआ फैलता रहता है। ये इसका बड़ा एक डिफ्रेंशिएटिंग पॉइंट है दोस्तों। तो ये अगर आप समझ जाते हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा जब भी आप किसी ulcer को ठीक कर रहे होंगे तो। दोस्तों merc sol हाथ और पैरों के कंपन में भी बहुत काम आती है, स्पेशली अगर हाथों में कंपन हो दोस्तों तो उसकी एक बहुत अच्छी दवा है। इसके अलावा यह पैरालिसिस एजिटेंस यानी पैरालिसिस की भी एक बहुत अच्छी दवा है दोस्तों। दोस्तों रात के वक्त में तैलीय पसीना आना, मतलब तेल युक्त या ठंडा पसीना आना, पैर ठंडे हों, तो दोस्तों इस कंडीशन में या ऐसे सिम्टम पे बहुत अच्छा वर्क होता है merc sol का। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ और सिम्टम्स हैं, मैं कुछ एक सिम्टम्स के बारे में आपसे बात करता हूँ। merc sol में दोस्तों आप देखेंगे कान का जो बाहरी पोर्शन होता है वहाँ पे छोटे छोटे फोड़े फुंसी भी निकलते हैं दोस्तों। तो इस सिम्टम पे बहुत अच्छा वर्क करती है, इसको हम कंपेयर कर सकते हैं कैलकेरिया पिक्रेटा के साथ में दोस्तों। इसके अलावा छींक आती है सर्दी जुकाम के दौरान में दोस्तों, जो कि धूप में बढ़ जाती है।
तो दोस्तों उस सिम्टम पे merc sol बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों मैंने आपको बताया कि ठंडा पसीना या तैलाक्त पसीना होता है पेशेंट को, तो उस कंडीशन की भी एक अच्छी दवा है merc sol. इसके अलावा दोस्तों एक और सिम्टम पाया जाता है कि पेशेंट को ठंडक बर्दाश्त नहीं हो पाता है। ठंडक दोस्तों, ठंडक में इसकी तकलीफ़ें और बढ़ जाती हैं। पेशेंट को रात में ठंडा पसीना आता है। दोस्तों कुछ राइटर्स लिखते हैं कि merc sol just like a thermometer जैसा होता है। थर्मामीटर का दोस्तों काम क्या होता है कि यह हर चीज़ का टेम्परेचर बताता है। जो पेशेंट होता है merc sol का, यह ठंड और गर्मी के प्रति दोस्तों बहुत ही असहिष्णु होता है, सेंसिटिव बहुत ज़्यादा होता है दोस्तों। मतलब न बहुत ज़्यादा ठंडक पेशेंट को बर्दाश्त होती है, न बहुत ज़्यादा गर्मी। तो ऐसे पेशेंट के लिए एक अच्छी दवा है merc sol दोस्तों। इसके अलावा जैसा कि मैंने बताया कि इसकी जो कंडीशन होती है बहुत ज़्यादा पेशेंट के अंदर कपकपी जैसी महसूस होती है, जो पसीना होता है बहुत ज़्यादा फिटिड होता है, या जिसने भी डिस्चार्ज इसके होते हैं दोस्तों वो बहुत ही बदबूदार होते हैं। ये भी इसका बड़ा डिफ्रेंशिएटिंग सिम्टम होता है। पसीना जैसा कि मैंने बताया कोल्ड या तैलयुक्त होता है दोस्तों, तैलीय पसीना होता है, तो ये भी इसका बड़ा खास सिम्टम होता है। साथ में दोस्तों पसीना होने के बाद ही पेशेंट को आराम न होना, पसीने से पेशेंट की तकलीफ़ें बढ़ जाना, ये भी एक बड़ा खास सिम्टम है merc sol का दोस्तों। तो एक खास सिम्टम है merc sol के पेशेंट का, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसकी जो जीभ होती है मोटी होती है, थुलथुली होती है, सलाइवा बहुत ज़्यादा होता है। इसके साथ में एक सिम्टम और पाया जाता है दोस्तों, जीभ के ऊपरी भाग में लंबी दरार पाया जाना, ये इसका बड़ा एक खास सिम्टम है। इस पर आपको दो और मेडिसिन है दोस्तों, पहली है नाइट्रिक एसिड, दूसरी है लैकेसिस। इनमें भी ये सिम्टम पाया जाता है दोस्तों। तो ये तीन दवाएं बहुत अच्छा काम करती है इस सिम्टम के आधार पर। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना आपने कि जो नाइट्रिक एसिड का सिम्टम होता है उसके साथ में उसमें इर्रेगुलर और भी कई सारे फीचर्स होते हैं, इर्रेगुलर और भी क्रैक्स होते हैं इसके साथ में। तो ये एक डिफ्रेंशिएटिंग पॉइंट होता है merc sol और नाइट्रिक एसिड का दोस्तों। दोस्तों अगर हम इसके रिलेशंस की बात करें तो यह बेलाडोना, लैकेसिस, हीपर सल्फ और सल्फ़र के बाद बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। लेकिन इसको कभी भी साइलिसिया के आगे या पीछे नहीं देना चाहिए, न इसके आगे साइलिसिया न इसके पीछे साइलिसिया, मतलब साइलिसिया के आसपास इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों अगर इसको लो पोटेंसी में इसका इस्तेमाल किया जाता है किसी ऐसे घाव में जहाँ पे सुपुरेशन बनने की संभावना होती है या पस बनने की संभावना होती है, तो वहाँ पे इसको लो पोटेंसी में यूज़ करने पे सुपुरेशन की संभावना कम हो जाती है, यानी पस फॉर्मेशन नहीं बनता है और घाव जल्दी से सही हो जाता है दोस्तों। जब कभी merc sol या मर्क्यूरियस का या कहिए तो पारा का अगर बैड इफेक्ट हो या उसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं दोस्तों, तो उसको दूर करने के लिए Aurum met, Hepar sulph, Lachesis, nitric acid, sulphur, का इस्तेमाल दोस्तों किया जाता है सिम्टम्स के करस्पॉन्ड होने पे, सिम्टम्स जैसे जैसे मिलते हैं उसके आधार पर। इवन कभी कभी merc sol की हाई पोटेंसी भी merc sol के बैड इफ़ेक्ट्स को या साइड इफ़ेक्ट्स को दूर करने में बहुत काम आती है दोस्तों। इसके अलावा मेजेरियम का भी merc sol के बैड इफ़ेक्ट्स को दूर करने में अगर सिम्टम्स मिलते हैं तो इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। दोस्तों जब भी merc sol की ज़्यादा मात्रा दी गई हो या किसी पेशेंट में इसका बार बार रिपीटिशन कर दिया गया हो तो वहाँ पे इसके जो साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं उसको दूर करने के लिए मेजेरियम का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि इसका एक वेजिटेबल एनालॉग भी है दोस्तों। चीनी का इस्तेमाल करने से या शुगर का इस्तेमाल करने से होने वाले जो रोग होते हैं या आर्सेनिक या कॉपर के जो वेपर्स होते हैं उसकी जो वाष्प से या उसकी जो गंध से जो निकलने वाले जो रोग होते हैं उसमें merc sol का बहुत अच्छा इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। इसके अलावा विंटर सीजन में होने वाले जो रोग होते हैं वहाँ पे merc sol बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। दोस्तों कीटों के काटने के बाद या उससे उत्पन्न होने वाले जो रोग होते हैं वहाँ पे भी merc sol बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों merc sol की जो तकलीफ़ें हैं वो बढ़ती हैं, जैसा कि आप लोग जानते हैं रात में इसकी तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं। इसके अलावा ठंडे और डैम्प वेदर में दोस्तों, जबकि नम मौसम हो वहाँ उस मौसम में भी इसकी तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं। इस सिम्टम इसको कंपेयर कर सकते हैं रस्टॉक्स के साथ में। रस्टॉक्स में भी दोस्तों वेट और डैम्प वेदर में इसकी तकलीफ़ें बढ़ती हैं। इसके अलावा दोस्तों जब दिन गर्म और रातें ठंडी हो वैसी कंडीशन में भी merc sol की तकलीफ़ें बढ़ जाती है दोस्तों। दिन गर्म हो और रात ठंडी हो, नम हो तो वहाँ पे merc sol बहुत अच्छा उपयोग किया जाता है दोस्तों। इसके अलावा पसीना होने से इसकी तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं। दाहिनी तरफ लेटने पे भी इसकी तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं। दोस्तों अगर बाईं तरफ लेटने पे तकलीफ़ें बढ़ें तो वहाँ पे लाइकोपोडियम का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। merc sol और आर्सेनिक में एक बड़ा ख़ास सिम्टम होता है कि merc sol का जो पेशेंट होता है दोस्तों उसको बिस्तर की गर्मी से उसकी तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं, जबकि बिस्तर में लेटने पर उसको आराम मिलता है। जबकि दोस्तों आर्सेनिक में क्या होता है कि आर्सेनिक में पेशेंट को बिस्तर की गर्मी से आराम मिलता है, जबकि बिस्तर में लेटने पर उसकी तकलीफ़ें बढ़ जाती है। ये एक बड़ा ख़ास और डिफ्रेंशिएटिंग सिम्टम होता है दोस्तों merc sol और आर्सेनिक के बीच में। दोस्तों इसकी कम्प्लीमेंट्री मेडिसिन है बैडियागा, और इसका दोस्तों इस्तेमाल किया जाता है वह ज़्यादातर 30 200 पोटेंसी में, और आवश्यकता पड़ने पर 1 m potency भी यूज़ की जाती है, लेकिन वो किसी डॉक्टर की सलाह पर ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए दोस्तों। ज़्यादातर 30 या 200 पोटेंसी 30 पोटेंसी है तो इसको दिन में 3 बार लिया जा सकता है, सुबह दोपहर शाम। 200 पोटेंसी है तो सुबह शाम लिया जा सकता है। देखिए ये सारा कुछ भी दोस्तों किसी क्वालिफाइड डॉक्टर के सलाह पर ही लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों ये जो सारी जानकारी आज हमने आपसे शेयर करी है वो merc sol के बारे में, इसका सेकेंड पार्ट रहा है। और दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की जानकारी से आप लोगों को फ़ायदा ज़रूर होगा। आपको अगर जानकारी दोस्तों अच्छी लगी हो और आपको लगता है कि और भी लोगों के काम की हो तो इसको अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर भी करिएगा ताकि और भी लोग इससे फ़ायदा ले सकें। दोस्तों अगर ये मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल पर नए हो आप और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले दोस्तों। इस तरह की वीडियोज़, इस तरह की जानकारी आपके सामने हमेशा मैं लेके आता रहता हूँ। फिर मिलते हैं दोस्तों एक नई जानकारी के साथ में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।